हेल्दी रहने के लिए हमें कोई बहुत बड़े बड़े तामझाम नहीं करने होते। कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं जिन्हें अगर हम अपने रूटीन में फॉलो करते हैं तो हमारी उम्र चाहे सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ साल हो जाए, हम स्वस्थ रहेंगे। वैसा ही जोश, वैसी ही ऊर्जा अनुभव करेंगे जैसा हम जब बीस साल के थे तब अनुभव करते थे। तो ऐसे दो तीन छोटी छोटी चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगी जो आपको हेल्दी रहने में मदद करेंगी। और वीडियो के एंड में एक बहुत ही कमाल की चीज़ है जिसे आ, सुनकर आप हैरान रह जाएंगे, तो वीडियो पूरा देखना है। नमस्कार, yog journey में मैं madhu choudhary आपका स्वागत करती हूँ। आयुर्वेद कहता है कि हमारे शरीर में अगर वात, पित्त और कफ में संतुलन आ गया तो शरीर हमेशा निरोगी रहेगा, स्वस्थ रहेगा। छोटी छोटी आसान सी चीज़ें हैं जिन्हें अगर हम फॉलो करते हैं तो जो आजकल आप देख रहे हैं ना कि घर घर में ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, थायराइड या लोग बार बार बीमार पड़ते हैं, एलर्जी होती है, इस तरह की समस्याएं आपको नहीं होंगी। इनका वर्णन स्वयं महर्षि वाग्भट जी ने अष्टांग हृदयम में किया है। हज़ारों ऐसे सूत्र हैं, उनमें से चार चीज़ें आज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। अगर आप इन्हें फॉलो करते हैं तो आपको डॉक्टर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि 99.9% बीमारियाँ आपसे दूर रहेंगी, फिर चाहे आपकी उम्र कुछ भी हो, आप स्त्री हो या पुरुष हो। खाना खाते ही लगता है कि तुरंत फटाफट पानी पी लें बहुत सारा, लेकिन उससे क्या होता है कि उस खाने को पचाने के लिए आपके शरीर में जो जठराग्नि है, या साइंस की भाषा में कहें तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, वो खाने को पचाएगा। लेकिन अगर आपने बहुत सारा पानी पी लिया तो वो जो जठराग्नि है, जो गैस्ट्रिक फायर है या वो जो एसिड है, वो डाइल्यूट हो जाएगा, धीमा हो जाएगा, खाना पचेगा नहीं और बहुत सारे टॉक्सिन्स का कारण बन जाएगा। ये कितना इम्पॉर्टेंट है इसका पता आपको इस बात से चलेगा कि कहा जाता है भोजनांते विषमवारी, यानी khana khane ke baad pani पीना विष पीने के समान है, जहर के समान। तो हम में से कोई भी जहर तो नहीं पीना चाहेगा। आज ही से आप इसे फॉलो कीजिए। हो सकता है आज आपको इसके साइड इफ़ेक्ट्स ना पता चल रहे हों, लेकिन जब चालीस पचास के आसपास पहुंचेंगे ना तो शरीर बोलने लगेगा कि भाई अब मेरा ध्यान रखना शुरू करो। चाहते हैं ना कि बुढ़ापे तक हमें जोड़ों का दर्द ना हो, हम आराम से चल फिर सकें, उठते ही हमें दवाइयाँ गोलियाँ ना खानी पड़े। तो ये छोटा सा नियम है, आपको इसे फॉलो करना है।
लंच के बाद अगर आपको कुछ पीना ही है तो आप छाछ का सेवन कर सकते हैं। छाछ में दही से पतली पतली छाछ बनाइए, उसमें थोड़ा सा जीरा, काला नमक, पुदीना डालिए और इसे आप आराम से पीजिए। ये आपके खाने को भी पचाएगा और आपको जो प्यास लगती है ना, वो समस्या भी दूर हो जाएगी। और एक और चीज़ आप कर सकते हैं, जो लोग कहते हैं ना हमारा खाना पचता नहीं है या खाने के बाद हमें एसिडिटी हो जाती है, गैस होती है, अफारा हो जाता है, तो उसके लिए आप अदरक के छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिए या ग्रेट कर लीजिए उसे, और उसमें नींबू और काला नमक मिलाकर कांच की बोतल में भर के रख लीजिए और इसे जहां आप खाना खाते हैं वहां पर रख लीजिए। खाना खाने के बाद ये एक टुकड़ा अदरक का अपने मुंह में रखिए और उसे धीरे-धीरे चूसते रहिए, चबाना नहीं है, बस उसके रस को धीरे-धीरे अपने पेट में जाने दीजिए। ये आपके डाइजेशन को बहुत बढ़िया कर देगा और पेट से जुड़ी जो समस्याएं हैं वो आपसे दूर रहेंगी। दूसरे नियम में महर्षि कहते हैं कि जब पानी पिए उसे घूंट घूंट करके पीना है, जैसे चाय कॉफ़ी पीते हैं। क्या होगा इससे, आपके मुंह में जो लार है वो लार इस पानी के साथ घुलकर आपके पेट में जाएगी और खाने को पचाने का काम करेगी। लार में बहुत सारे डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं जो आपके पीएच लेवल को मेंटेन करते हैं, आपके खाने को डाइजेस्ट करने में मदद करते हैं। हमेशा बैठकर पानी पीना है, मुंह में भरा पानी और इस तरह से दो चार बार मुंह में हिलाइए और फिर उसे पीना है। इससे ना तो आपके पेट में एसिडिटी होगी, ना ही खून में एसिडिटी होगी। जब खून में अम्ल बढ़ जाता है, एसिड बढ़ जाता है, तो वात पित्त और कफ में असंतुलन आता है और फिर तो बीमारियों की लंबी लिस्ट है। स्वास्थ्य का अर्थ ही है स्व में स्थित होना, यानी एकदम सहज रहना, नेचुरल रहना, जो चीज़ जैसे है उसे वैसे ही ग्रहण करना। आज से 30-40 साल पहले की बात अगर करें तो घरों में फ्रिज नहीं हुआ करता था, सभी लोग सादा पानी पीते थे या घड़े का पानी पीते थे। तो महर्षि वाग्भट जी कहते हैं कि अगर आप फ्रिज से निकालकर ठंडा पानी पीते हैं, बर्फ़ वाला पानी पीते हैं, तो ये आपके पेट में जाकर बीमारियों का कारण बनता है। क्यों? क्योंकि ये आपके पेट के टेम्परेचर को डाउन कर देता है। तो जो भी केमिकल रिएक्शंस आपके पेट में चल रही हैं, जो खाने को पचा रही हैं या जो हार्मोनल एक्टिविटीज़ चल रही हैं, वो एकदम से स्लो डाउन हो जाती हैं और फिर आप स्वस्थ नहीं रह पाते। कभी जोड़ों में दर्द होता है, कभी सिर में माइग्रेन होता है, किसी को ब्लड प्रेशर हो जाता है, किसी को मोटापे की समस्या हो जाती है। तो इन सब चीज़ों से अगर हमें दूर रहना है, बुढ़ापे तक स्वस्थ रहना है, तो इस नियम को फॉलो करना शुरू कर दीजिए कि जब भी आप पानी पिएंगे सादा पानी पिएंगे। बहुत ज़्यादा गर्मी है तो आप घड़े का पानी पीजिए, मटकी का पानी जो होता है ना, मिट्टी का घड़ा, उस पानी का आप सेवन कीजिए। ये न सिर्फ आपके शरीर को ठंडा रखेगा, आपके शरीर में जो पृथ्वी तत्व है उसमें भी बैलेंस लेकर आएगा और मिट्टी में जो हीलिंग का गुण होता है ना, उस हीलिंग का फ़ायदा भी आपको मिलेगा। ये ठंडा पानी पेट तो ख़राब करता ही है, इसका असर आपके हार्ट पर पड़ता है, आपके ब्रेन पर पड़ता है, जो नस नाड़ियाँ हैं वो सिकुड़ जाती हैं, खून का दौरा ठीक से नहीं होता है, फिर कभी वेरिकोज वेन्स की समस्या होती है, कभी साइटिका का पेन होता है, कभी किसी और तरह का दर्द होता है, क्योंकि वात बिगड़ गया है शरीर में और वात बिगड़ने से सैकड़ों तरह के दर्द शुरू हो जाते हैं। और अब ध्यान से सुनिएगा, छोटी सी चीज़ है लेकिन अगर आप इसे फॉलो करते हैं तो इसका सीधा असर आपके पूरे शरीर पर पड़ता है। हमारे घरों में पहले से ये परंपरा रही है कि रात को सोते समय जो बड़े बुज़ुर्ग हैं उनके पैर दबाए जाते थे, लेकिन साइंस ये कहता है कि जब काफ मसल्स को प्रेस किया जाता है तो इसका सीधा असर आपके पेट पर पड़ता है। यानी जो खाना खाया है वो ठीक से पचेगा, शरीर में यहाँ वहाँ कोई दर्द है वो नहीं होगा, पूरी रात आपके शरीर की हीलिंग होगी। और ऐसा नहीं है कि ये आपको रात को ही करना है, आप खुद कीजिए, आराम से बैठे बैठे जब भी आपको टाइम मिले, आपकी जो पिंडलियाँ हैं उन्हें हल्के हल्के दबाना है। सीधा संबंध है आपकी काफ का और आपके स्टमक का। तो है ना आसान तरीका, आप अपने पैर भी दबाइए और हो सके तो माता पिता के भी पैर दबाइए, उनका शरीर भी स्वस्थ रहेगा और आपको आशीर्वाद भी मिलेगा। और चलते चलते एक बोनस टिप, अगर सुबह उठते ही आप उकड़ू बैठकर गर्म पानी पीते हैं तो आपके पूरे शरीर की शुद्धि हो जाती है, आपकी आंतें बिल्कुल साफ हो जाती हैं। इस बारे में अगर आप और ज़्यादा जानना चाहते हैं तो ये जो वीडियो स्क्रीन पर नज़र आ रहा है इसे देखें और मोस्ट इम्पॉर्टेंट अपना बहुत सारा ख्याल रखें। मैं हूं madhu choudhary और आप इस वक्त yog journey पर हैं। नमस्कार।